आज हम सॉफ्टवेयर से लेकर सैटेलाइट तक दूसरे देशों के विकास को भी गति दे रहे हैं। दुनिया के विकास में प्रमुख इंजन की भूमिका निभा रहे हैं।
मालदीव इस महामारी के लिए तैयार नहीं था। इसने हमारी अर्थव्यवस्था को घुटनों पर ला दिया, क्योंकि हम बाहरी संसाधनों पर बहुत अधिक निर्भर हैं और हमारी सीमाएं चारों तरफ से बंद थीं, इसलिए हमें अत्यधिक कठिनाई का सामना करना पड़ा। हम भारत से मिली सहायता और डोनेशन की वजह से ही अपनी ज़रूरतों को पूरा कर पाए। हमारे पास टीकाकरण के लिए डिजिटल बुनियादी ढांचे की कमी है। cowin प्लेटफॉर्म का वैश्वीकरण मालदीव जैसे देशों के लिए बेहद उपयोगी साबित होगा। मैं इसका स्वागत करता हूं। ये भारत की ओर से उठाया गया बेहद ही उदार कदम है और ये महामारी पर काबू पाने के लिए देशों के बीच एक साझा संसाधन है।
हमने जो टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म बनाया है cowin, उसकी भी पूरी दुनिया में चर्चा हो रही है। अनेक देशों ने भारत के इस प्लेटफॉर्म को इसमें इस्तेमाल करने में रुचि भी दिखाई है।
इस महामारी से निपटने में हमारे सामने सबसे बड़ी चुनौती है समयबद्ध तरीके से डेटा को एकत्रित करना और उसके आधार पर सही समय पर सही निर्णय लेना। हम इस चुनौती से आज भी जूझ रहे हैं और सही सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर की तलाश कर रहे हैं जो मजबूती से हमारी हर ज़रूरत को पूरा कर सके। मुश्किल ये है कि बिना किसी प्रॉपर टेक्नोलॉजी के हम जैसे ही इस कार्यक्रम को शुरू करते हैं, हमारे लिए आबादी के शेष हिस्से तक पहुंचना और भी मुश्किल हो जाता है। आज सुबह मैंने जो सुना उससे हमारे भीतर से विश्वास जगा है कि हमने cowin में अपना समाधान ढूंढ लिया है।
सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। यानी सब प्रसन्न हो, सब स्वस्थ हो, सबका कल्याण हो और किसी को दुख ना मिले।
हमने अपने देश में कोविड वैक्सीन की पहली खुराक को लेकर जो सफलता हासिल की है वो हमारे बेहद खास दोस्त भारत के अटूट समर्थन के बिना संभव ही नहीं था। हम भारत को धन्यवाद देते हैं और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को उनके असाधारण और दयालु नेतृत्व के लिए और वैक्सीन इक्विटी के मुद्दे पर संबोधित करने के लिए महामारी को लेकर वैश्विक एकजुटता दिखाने के लिए बधाई देना चाहते हैं।
कोरोना क्राइसिस ने हमें मानवीयता का मूल्य फिर याद दिलाया है। हमें याद रखना है कि इंडस्ट्री 4.0 भी रोबोट के लिए नहीं बल्कि इंसान के लिए है। हमें ये सुनिश्चित करना होगा कि टेक्नोलॉजी ईज ऑफ लिविंग का टूल बने, ना कि कोई ट्रैप। इसके लिए पूरी दुनिया को मिलकर कदम उठाने होंगे।
बांग्लादेश ने मौजूदा महामारी से यही सीखा है कि हमें जीवित रहने के लिए, समृद्ध होने के लिए और इस दुनिया की रक्षा करने के लिए पूरी तरह से आगे आना ही होगा। अब वक्त प्रतिस्पर्धा करने का नहीं है, बल्कि आपसी सहयोग करने का है। मैं विभिन्न देशों के स्वास्थ्य और प्रौद्योगिकी डोमेन के प्रतिनिधियों को डिजिटल कोविड वैक्सीन पासपोर्ट पेश करने का प्रस्ताव देना चाहता हूं। यह हमारे क्षेत्र के भीतर सुरक्षा सुनिश्चित करेगा और व्यापार व पर्यटन को बढ़ावा देगा।